हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, once again welcome back to my channel maths with Aarna. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, और क्लास टेंथ के बच्चों को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि अब जो मैं फेब्रवरी तक जो वीडियोस डालने वाली हूँ वो सिर्फ क्लास टेंथ की होंगी और न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ही होंगी, और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो थोड़े टफ होते हैं उन वही क्वेश्चन होंगे। तो जैसा कि आज देख सकते हो मैंने हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन लिया है और rsaggarwal का है। तो आइए रीड कर लेते हैं। An aeroplane when flying at a height of 3000 meter from the ground passes vertically above another aeroplane at an instant when the angle of elevation of two planes from the same point on the ground are 60 and 45 degree respectively. Find the vertical distance between the aeroplanes at that instant. तो ये एक ऐसा बात कर रहा है कि एक aeroplane जो है 3000 मीटर ऊंचा उड़ रहा है, यानी कि जो उस aeroplane की हाइट है वो 3000 मीटर है। वो पासेस होता है वर्टिकली एबव अनदर aeroplane, उसके ऊपर एक दूसरा aeroplane है, ठीक है, उस मतलब वो एक उसके नीचे एक और aeroplane है, उसके ऊपर से वो पास आउट हो रहा है वर्टिकली एबव अनदर aeroplane. और उस टाइम पे जब वो ऐसे मान लो एक प्लेन यहाँ पे है ए पॉइंट पे और एक प्लेन आपका बी पॉइंट पे है, सेम है, तो ग्राउंड से अगर हम मैं, मैं मान लेती हूँ मेरा ग्राउंड का पॉइंट है ओ, अगर हम इसी पे जब ये वर्टिकली एक दूसरे के बिल्कुल ऊपर है तो जो हम देखेंगे तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है 45, 45 छोटे वाला होगा, बड़े वाला आपका 60 डिग्री होगा एंगल ऑफ एलिवेशन कह रहा है। तो ये कह रहा है find the vertical distance between the aeroplane at this instant. इस टाइम पे इन दोनों प्लेन के बीच में जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, तो मैं जो vertical डिस्टेंस मान लेती हूँ वो मैं एक्स मान लेती हूँ, ठीक है, सॉरी ये वाली, ये वाली एक्स मान ली मैंने, ठीक है। तो मेरे को ये पता है कि जो ए aeroplane है ना जो ऊपर उड़ रहा है वो 3000 मीटर ऊपर उड़ रहा है ग्राउंड से, ठीक। तो ये वाली डिस्टेंस मैंने एक्स मान ली जो मुझे फाइंड आउट करनी है। तो ये कितनी बचती है आपकी, ये बचती है 3000 माइनस एक्स। ये मेरी फिगर है, मुझे एक्स निकालना है। तो देखो कितना इजी है, पहले मैं ट्रायंगल इन ओबीसी में लगा लूंगी और फिर मैं ओएसी में लगा लूंगी। दोनों में परपेंडिकुलर बेस का यूज होगा तो दोनों में ही हम क्या लगाएंगे, टेन लगाएंगे। तो आइए अपना क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम लिख लेते हैं लेट द vertical distance, जो हमें निकालना होता है वही हम लेट कर लेते हैं। Let the vertical distance between two aeroplanes be x metre. ठीक है, एक्स मीटर मैंने मान ली। अब हम छोटे वाले ट्राइंगल में लगाते हैं पहले, या पहले पूरे बड़े में लगा लो। इन ट्राइंगल ओ ए सी में आप लगाओगे tan sixty degree. Tan sixty degree क्या होगा, परपेंडिकुलर यानी कि ए सी और बेस यानी कि ओ सी। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री और ए सी है आपका three thousand metre upon O C. तो जो आपका ओ सी आएगा वो आएगा three thousand by root three. नीचे रूट थ्री नहीं छोड़ोगे तो आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेना, आपका आया three thousand root three by three. Three से ये कटा थाउजेंड, तो आपकी ओ सी आ गई थाउजेंड रूट थ्री। ठीक है, ओ सी आ गई, इसको मान लो फर्स्ट। अब हम ट्राइंगल छोटे वाले ट्राइंगल में लगाएंगे, in triangle O B C. In triangle O B C इसमें हम लगाएंगे tan forty five degree, tan B C by O C. Tan forty five की वैल्यू होती है वन, बी सी है हमारा थ्री थाउजेंड माइनस एक्स और ओ सी आया आपका thousand root three. From equation first से ओ सी की वैल्यू आई थी one thousand root three. One thousand root three is equal to three thousand minus x. X की वैल्यू निकालनी है तो थ्री थाउजेंड को यहीं रखो और थाउजेंड रूट थ्री को इधर ले आओ। और ये कह रहा, अब जो हमें x की वैल्यू पुट, अब हम यहाँ पे रूट थ्री की वैल्यू पुट करेंगे, तो जो रूट थ्री की हम वैल्यू पुट करेंगे वो हम पुट करेंगे वन पॉइंट सेवन थ्री, तो थ्री थाउजेंड ये आएगा आपका one seven three one two three, है ना, पॉइंट लगेगा तीन के बाद, पॉइंट लगेगा टू के बाद, तो आपका आएगा ये three thousand minus one seven three zero, और जब माइनस करोगे आप तो ये आएगा one two seven zero metre. Hope आपको ये मेरे क्वेश्चन जो अच्छे से समझ में आया होगा, तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching. और हमारी जो रिक्वायर्ड डिस्टेंस थी लिख भी देते हैं, hence the required distance between two aeroplanes be one two is one two seven zero meter. Thanks for watching. Once again, please subscribe my channel.